आप हनुमान जी के मंदिर में जाएं विदेश में रहो, विदेश में रहो कितने भी बाउंसर रख लो, बोडि गाड रख लो महाराज अपने घर में चले सुनातन ने अपना हक मांग ली अदबुरा होगी ऐसी बातों की वाज़े से भारत अलग है बजरंग बार कुछ लोग कहते नहीं इसमें शपत दी गई है अप हनुमास्टकम पढ़ लीजिए उसमें क्या का गया है ताकि सुन्दरकांड और लोग बहुत लोग सनातन धम को जान रहे शास्त्रों को जान रहे और भक्ति को और गहराई से जान रहे अगर आपने इनके गीत सुने होंगे अगर इनके भजन सुने होंगे आपको डेफिनिटली पता होगा कि ये पॉडकास कैसा होने वाला है पूरी तरह से धार्मिक पूरी त तरह से भक्ति में मग्न पर अगर आप पहली बार रसराज जी महराज का नाम सुन रहो तो आज एंजॉय कीजिए एक बहुत ही जबरदस्त इंसान को उनके दिल को जाने आज टियारस पर This is रसराज जी महराज on TRS जै श्री राम, जै बजरंग बली, जै सियाराम, जै उनमान जीवाराज Sir, बहुत बड़ा दिन है मेरे लिए, आपने मेरी बहुत ज्यादा हेल्प करी है, बहुत मदद करी है मेरी पिछले साल, पिछला साल शायद मेरी जिंदगी का सबसे मुश्किल साल था, एक पर्सनल लाइफ के परस्पेक्टिव से भी, एक प्रोफेशनल लाइफ के परस्प वियाद कहना चाहता हूँ. लो-फाए म्यूजिक में आपको ग्रोव करनी थी. दसल मैं स्टार्टिंग से सुन्दरकांट तो गाता ही हूँ. शेरमान जी, कृपा से देश, विदेश में, रोज कही ना कही सुन्दरकांट का गायन होता है. तो ऐसे ही मन में ही विचार आया कि लोग शॉर्ट टाइम में सुन्दरकांट सुनना चाते हैं. तो हमने स्टूडियो से रिकार्ड किया राग यमन में हैं. उसको लगबख 54 मिनिट का सुन्दरकांट. उस सुन्दरकांट को हमने रिकार्ड किया, फिर वो जो हमारे स्टूडियो में जहां रिकार्डिंग चलती है, उस स्टूडियो का जो डिरेक्टर हैं, उन्होंने ही अपने आप, इसको लो फाइव में कनवर्ट कर दिया, मुझे पता भी नहीं, और लगबग तीन चार महीने बाद जब इसकी रील्स और इंस्टा पर बहुत वाइरल होने लगा, तो एक दिन उन्हों नहीं मुझे बुला करके का कि महाराजी आप जानते हैं, आपका है मैंने का अच्छा, उन्होंने दिखाया कि आप इसके कमेंट्स पढ़िए कमेंट्स पढ़े हमने उसका व्यूज देखा तो फिर मैंने उनको का कि अब इसी राग में इसी बीट पर और इसी ले में इसी ताल में इन ही स्वरों में अब हम हनुमांचालीसा उसके बाद बजरंगबाण और हनुमाश्टकम संकट मोचन जिसको हम कहते हैं तो वो सब रिकॉर्ड करते हैं तो उसके बाद उसी दिन से वो काम स्टार्ड हो गया और ये मानिए कि मैं डेली कारिक्रम कही ना कहीं सुन्दरकांट कर रहा था तो उन्होंने का सर आप अभी कर दीजे माराजी बजरंगबाण तो बस मैं ऐसे स्टूडियो में बैठा था गया मैं और बजरंगबाण रिकॉर्ड वो बजरंगबाण शूट हो गया और उसका इतना मतलब यूथ जो है आजकल का अला हर जगा की यही चाहिए यही चाहिए बजरंगबाण अद्बुद है और श्री हनुमाण जी की कृपा भी अद्बुद है इस बातचीत के शुरुवात में मैं चाहता हो कि अगर आप एक लाइन कहा सके या एक मंत्र बस कह सके आपके उपर है आपको जो भी कहना आपके उपर है on to you बजरंगबाण की अनुमाण चालीसा की किस की है जो आपके दिल में सब्सक्राइब अनुमाण जी के चालीसा से ही शुरू करते श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधारी बरनाव रग बर विमल जसु जो दायक फल चारी उद्धीन तनु जानिके सुम्रो पवन कुमारी बल्बद विद्यादेव मुही हरो कलेश विकार जय हनुमान ग्यान गुन सागर जय गपीजतियो लोक युजागर महावीर विक्त्रमबज रंगी कुम्तिनिवार सुमत के संगी कंचन परन विराज सुभे साकानन कुंडल कुंचित के सा हात वज्र अरुधजा विराजे कांधे मुझ जने उसाजे शंकर जुवन के जरी नंदन तेज प्रताप महाजग बंदन विद्यावान गुनियत चातुर राम काज करिबेको यातुर प्रवचरीत सुनिबेको रसिया राम लगं सिदा मन वसिया सुक्ष्म रूप दरिसियं दिखावा विकट रूप धरिलंक जरावा भीम रूप धरियसुर संगारे राम चंदर के कास सबारे लाई सजीवन लखन जी आए शीर अगवीर हर शीर लाए रगबद की नी बाउत बढ़ाई तुम अंप्रिय भरदई जंबाई सहज बदन तुम रोय शिगावे असकई शेपति कंठ लगावे सनकादिक ब्रमाद मुनीसा नारद सारद जैद अहीसा यम कुबेर दिगपाल जहां ते कवि कोविद कई सकए कहां ते तुम उपकार सुग्रीवें कीना राम मिलाए राजपद दीना तुम रो मंत्र विभीशन माना लंकेश्वर भै सब जग जाना युग सहस्त जोजन पर भानू लिल्योताई मदुर्फल जानू प्रभ मुद्र कामेल मुकमाही जल्दि लांग गेच रजनाई दुर्गम काजी जगत के जेते सुगम मनुग्रे तुम रेते ते राम दुवारे तुम रखवारे होत नया ग्या बिन पैसारे सब सुखला है तुमारी सरना तुम रखश काहू को डरना आपन तेज सवारो आपे तीनव लोक हांक तेकापे पूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे ना से रोग हरे सब पीरा जब अद्निरंतर हनुमत बीरा संकरदे हनुमान छुडावे मन क्रम बजन ध्यान जो लावे सब पर रांत बस्वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन भल पावे चारो जुग परताब तुमारा ऐ प्रसेद जगत युजियारा सादु संत के तुम रखवारे असर निकंदन राम दुलारे अश्ट सिद्धिन अवनिद के दाता असवर धीन जान की माता राम रसायन तुम्रे पासा सदा रहो रगपति के दासा तुम्रे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख बसरावे अंत काल रगवर पुर जाई जहां जनम हरी भक्त कहाई और देवता चितना धर रए हनुमत जे जर्वजुग करई संकट कटे मिटे सब फीरा जो सुमिरे हनुमत बल भीरा जै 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 हनुमान गुसाई करपा करो गुर देव किनाई जो शतवार पाठ कर कोई छोटे बंदी महा सुक होई जो ये पड़ हनुमान चालिसा ओ यसे दिसाखी गारी सा तुल सीदा स्दा हरी चेरा की जै ना तेर दै माडेरा श्री राम जै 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 राम श्री राम जै राम जै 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 राम जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान. और भॉलजा हनुमान, जली साहब शुरु किया तो पूरा ही होना चाहिए. मुझे कोछे चीज़रा है शायर करने है आपके سाथ, जुष सिर्फ मेरी experience नहीं है, मेरे आसपास के लोगों के experiences भी वैसे ही है, मेरे टीम के experiences, मेरे नाना जी 90 साल के है, उनको हमने आपके गाने सुना है, हनुमान चालीसा सुना है, सुन्दर गान सुना है, जितनी शान्ती उनके चेहरे पर तब देखी, मैंने सालों में नहीं देखी है, यह आपके संगीत का magic ह उसके साथ साथ मेरा एक भाई है, उसकी भी life में कुछ हो रहा है, problems है उसके private life में, उसे बहुत ताकत मिली है, और मैं बस यह कहना चाहता हूँ कि हर दिन, दिन की शुरुआत में, podcast शूट करने से पहले, मैं यहां तो हनुमान चालीसा सुनता हूँ, यहां तो बजरंग बा किसी जोन में चले जाकर गाने लगते हो, तो आपको पता नहीं कि आपने एक पूरे जैनरेशन के लिए क्या किया है, आपके संगीत के थूप, बिल्कुल आइड़ आपको आइडिया ऐसा, इन ऐसी सब चीजों को देखने का नजरिया क्या है आपका, कि आपके संगीत की व बात करके मेरे ही रोंगटे खड़े हो रहे हैं, कुछ तो आप हैं अलग, और इतनी श्रद्धा श्री हरुमान जी के प्रती जिसमें हो, वही इस चर्चा का अधिकारी है, भगवान की कथा श्री हरुमान जी के चर्चा सब गार हैं दुनिया में, लेकिन इसके लिए जो श मैं सुंदरकांट भी जब गाता हूँ, तो मेरा एम ये रहता है कि जितने युवानी हैं, जितने नए बच्चे बच्चियां जो कॉलेज कर रहे हैं, उस समय हम इतनी तनमयता से सुंदरकांट करते हैं, हमारा सुंदरकांट सब से पहली बद कोई हमारा फिल्मी धुन पर प्रॉपर भारती शास्त्री संगीत उनके रागों पर जैसे भी मैंने आपके सामने राग यमन गया पूरा इसमें कोई जब दीप जले आना जब शाम धले आना और मैंने उनके साथ मैं इलाबाद को में बैटा था तो जब अपना स्टार्ट करने लगे तो उनने का मैं यमन से शुरू कर रहा हूं और आपको बता हूं ये रागों का राजा है जब हम सुन्दरकान कर रहे होते हैं बहुत से राग चेंज करते रहते हैं उस तब हमें लगता है अब क्या करना है वहीं लाने के लिए सैड में भी ले गए गंभीरता में भी ले गए और एकदम फिर हमें खुशी का मौल गरेट करना है तो यमन आपको रागों का तो महत जानवरों पर भी इसका असर होता है नुस्त फटेर लिगां साब कहते दे कि जानवर पर भी राग का असर होता है और आज आप देखो भारतिय शास्तित लोग फिल्मी गानों पर सुन्दरकान हो रहा है लेकिन आप राग का असर है इसमें मेरी कोई क्वालिटी नहीं है य पूरे इस अपने जैसा बना लेता है, पूरे इस कंड में राग बस जाता है, उसमें ही आदमें फिर उसमें खो जाता है, फिर उसे बाहर निकलना भी बड़ा मुश्किल है, उसे बाहर निया जगता है, जिसको स्वर की समझ है, जिसके हाथ में स्टुमेट है, जिसके हाथ मे युवान है जो सुन्दरकाण की एक ले बंथ हमारा ले चलती है सुन्दरकाण की जैसे ही मैंने ये सुनाया अब सीता जी का दुख चल रहा है जैसे सीता जी अपना विरे कह रही है है अनुमान जी को अरुमान जी ने मुद्रिका डाली कपिकर हिरदे बिचारी दीन मुद्रिका डारी तब जन्वसोक यंगार दीन हरश उट कर गए हूँ तब देखी मुद्रिका मनोहर एकदम चेंज हो गया देखता ही सैटसफेक्शन हुआ रहे यह कहां से हा हनुमान जी उपर से नीचे कूदे कॉन कॉन जैसे ही हनुमान जी नीचे कूदे तो माने चेहरा फेल लिया हम जैसे हनुमान जी ने का यह क्या पहले इन्वेटिशन उसके बाद इंसल्ट। पहले आपने का कौन है कौन है इतनी संदर कथा कौन सुना रहा रहा है क्या करो से हनुमान जी को अयोध्या कान्ड क्या आद आया तुलसीदास जी का अयोदय कारण में गोस्वामी तुलसिदाजी कहते हैं कौशल्या जी और राम जी की बात हो रही है वनवास जाने के लिए तो उसमें कहते हैं कि ये सीता वन में जाएगी ये तो बंदर का चित्र भी देख ले दिवार पर तो भी डर जाती है तो मा डरती थी बंदरों से अनुमा जी ने कहा बाप रे बाप यही गड़बड हो गई जैसे विवीशन के सामने ब्रामण बनके चला गया मा के सामने भी रूप बदल कर आ जाता लेकिन मैं तो बंदर बनकी आ गया अब क्या करूँ एकदम कसम खाई राम दूत मैं मात जान की सत्य सपत करूना निधान की यह मुद्र का मात तुम्हे आनी दीनी राम तुम कहु सैदानी फिर माने का नरवान नरही संग कहु कैसे कई कदावई संगत यह से यहां से विरैश शुरू हो जाता है यहां से हम सीधा राग चेंज कर देते हैं ना आता तो कौन उबारता इसको यह यूद पर काम कर रहा है मैं अपने दिली में मरगट वाले हनुद जी का बहुत बड़ा स्थार है कभी आप आप दर्शन कीजिएगा बिल्कुल अद्धुद स्थान चान्नी चौक में वहाँ जब सुन्दरकान करते हैं तो पूरा यूद खड़ा हो जाता है और उससे मेरा लक्ष यही होता है कि इनको कैसे रोके रखना है उसके लिए मुझे अनमान जी के जब भेंकर रूप देखा माने गा ना इतने बड़े बड़े राक्षे है छोटे छोटे बंदर बेटा क्या विगाड़ेंगे इनका मा कोई संदे बड़े संदे नहीं परम संदे मोरे इड़े परम संदे हा अनमान जीने का अच्छा एक पाउँ दबाया शोक वाटिका में हड़ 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 जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम लगभू दराका शरीरा समर भेंकरे ति बलवीरा माने देखा ये तो दिखाई नहीं देता गया कहा पाउँ पाउँ दिख रहे हैं सिर तो दिखता ही नहीं माने का बेटा छोटा हो जा समझ गई मैं अभी नहीं समझ जोगा उससे आगे फिर बंदरों की महिमा राम जी के महिमा जो बखानी है ताकि सुन्दरकांड और लोगों तक पहुँचे मेरा मानना ये है कि हमें बेसिक्स पर आकर ये समझाना चाहिए कि सुन्दरकांड होता क्या है आप बताईए जिन लोगों ने ये शब्द पहली बार सुना है सुन्दरकांड है क्या बहुत सारे लोग ऐसे लेकिए आज भारत में कोई भी ऐसा व्यक्ति शायद नहीं होगा जो सनातन से जुड़ा है जो सुन्दरकांड के बारे में ना पता हो और जिनको नहीं पता तो उनके घर में कोई ऐसा महौल नहीं है जो बिलकुल ही नेगिटिविटी में नास्तिक्ता में जो अब तक अब तक लेकिन आज का महौल क्या है घर में उठते ही सबसे पहले अनुमान चाली साथ अब मैं तो जब सुन्दरकांड करता हूँ तो सबको कहता हूँ कि आप छे दोहे रोज करो सुन्दरकांड के दस दिन में आपका पाट हो जाएगा अब हम जब सुन्दरकांड करते हैं तो अनुमान जी कृपा से बुक नहीं खोलते हैं विदाउट बुक उसका मलब बिना देखे तो लोग कहते हैं आप बिना देखे कर रहे हूँ जैसे ही वो कहते हैं मैं कहते हूं नहीं क्योंकि मैं पाट करते करते हैं बिना देखे चल रहा है तुरंद बूल जाते हैं क्योंकि शास्तर कभी किसी के आदे ही नहीं होता आपकी इस चेयर पर मैं बैठा तो मैंने यहां आकर का श्रिव्यास पीठम श्रणम परपद्दे कि मैं अब इस चेयर पर बैठ रहा हूँ और यहां से जो चर्चा होने वाली यह आपका पूरा जो यहां का atmosphere ही बहुत अलग है पहली भक्ति जो नवधा भक्ति में श्रवनम राम जी ने नौ भक्ति बताई श्रवनम प्रहलाज जी ने इर्णा कश्रव को बताई भागवत में श्रवनम कीर्टनम विश्णूसमर्णम पादसेवनम अर्चनम बंदनम दास्यम सक्यमात्वने वेदरम ऐसे राम जी ने नौ भक्ती बताई तो उसमें यही पहली भक्ती तो श्रवना है वहाँ थोड़ा सा डिफरेंस है कि पर्थम भगती संतन करसंगा कोई मिलेगा तो सत्संग होगा तब श्रवन शुरू होगा यानि कि है वहीं तो यह एटमस्फेर जहां यहां मैं बैठा हूँ तो मुझे यह तो लगता है कि यह तो एक तीर्थ है यहां पर जित क्योंकि जिर्फ सिर्फ रामयन की बात हो सिर्मानस की बात हो अनवानजी की बाते हो सुनदरकाण की बाते हो ये ही नहीं कोई भी अच्छी बाती पूजे मुरारीवा पूजी आप जानते ही होंगे वो ये कहते हैं कि आप किसी समुंदर के किनारे बैठ करके मौन शानती से बैठे है और उसकी लहरों का साउंड सुन रहा है तो वो भी सत्संग है कोई भी अच्छी चर्चा हो रही है कहीं पर जुसमें लोगों को बढ़का है रहे जाए लोगों के अंदर गलत मैसेज ना जाए किसी के अंदर अब एक तो कभी किसी को डराया ना जाए कि तुम ऐसा नहीं करोगे तो ऐसा हो जाएगा ऐसा नहीं करोगे तो ऐसा भगवान कभी किसी का बुरा नहीं करते तो लोगों के अंदर ये मैसेज आए कि मैं अगर कोई अच्छी चर्चा सुन रहा हूं तो पारवती अकेली बैठती है, वहां बहुत भीड़ नहीं होती, लेकिन वहां की कथा कहलासी है, कथा अद्बुद होती है, बहुत रश में कथा नहीं होती है, आप जैसा एक शिरूता हो, तो आनदा है, मैं खुद को आभारी मानता हूँ, कि मेरे थुरू ये चीज़े हो रही है, मैं खोद ये नहीं कर रहा हूँ, जो ये कहता रहता है, भई, दुनिया में समझ गया है, समझो, भगवान की लीला को, क्योंकि हम तो कुछ करते ही नहीं है, गुर्दय और नानक ने भी तो कहा, करन, करावन, आप पे आप, नाम रखा ले, अताओ, जो करते हो, आप ही करते हो, जो हम बिलकुष समर्पन करके चलते हैं, क्योंकि हम तो कुछ करी नहीं रहे हैं, अब आप के पास मैं आया, तो मुझे कौन लाया? सीधी बात है कौन लाया? भगवान ने आपके माइंड में डाला, मुझे अब 22 तारिकों मैं, हर्याना के मुख्य मंतरी, खटर जी, गनौहलाल खटर जी, उनके लिए सुन्दरकांट काने जा रहा हूँ, 22 को योगी जी, मुख्य मंतरी, यूपी सरकार के लिए, सिकंदराबाद में, सुबह फरीदाबाद में, तो ये सब जहां-जहां भी मैं जाता हूँ, या, तो मुझे ये लगता है कि, इनके मन में किस ने डाला कि इनको बुलाओ, ये कौन कर रहा है, ये सब तो वही कर रहा है, इसलिए ऐसे भगवान श्री कृष्ण गीता में, अर्जुन सोचने लगा, ना क्या करूँ, क्या करूँ, भगवान ने का चल, तू क्या करेगा, निमित्तमात्रमभवसब विसाचीन, तिव्यम ददादमी ते चक्षूम, अब मैं तुझे अपने दिव्य चक्षू दे रहा हूँ, और फिर देख, ये तू नहीं कर रहा है, तू तो निमित्त बन जावस, करने वाला तो मैं हूँ, ऐसे ही अपनी बुद्धी की डोर, भगवान के हाथ में छोड़ देते हैं, तो ये आपका बहुत अच्छी सोच है, कि आप हमेशा है सोचते रहते हैं, कि मैं नहीं कर रहा है, कौन कर रहा है, कौन करवा रहा है, जो ये सोचता रहता है, यही है शरणम प्रबद्धे, अगर मैं बैठ जाओ, मैं तो मैं तो आपने पहले बैठ कर यहां प्रेयर की और मैंने भी बैठ कर पहले परणाम कर लिया यह भी मैंने पुझ्य मुरारी बापो जी से ही सुना क्योंकि मैं उनके यहां तोलसी अवार्ड पर जाता रहता हूं गुजरात वो कहते कि आप जिस भी स्टेज पर बैठें जिस भी शास्त्र का गायन करने जाए उसको पहले शरणम प्रबद्य हो जाओ यानि कि उसकी शरण हो जाओ हम इस व्यास पीट की शरण हो गए अब यहां बैठ करके आप से क्या बलवाना है और मुझे से क्या बलवाना है यह परमात्मा जानता है तुलसिदास जी तर लेकर बैठ गए थे उपर बैठे तोता बन करके हनुमान जी लिखवा रहे थे लिखते जाओ लिखते जाओ लिखते जाओ मुझे और जानना सर सुन्दर कान के बारे में आपने भक्ती ही बात करें जो आइफिल की एक बेज होता है इन सारी चीजों का अगर दिल में भक्ती नहीं है तो फिर पाठ करके कथा सुनके मंत्र जाप करके कुछ फाइदा नहीं पहले भक्ती होनी चाहिए प्यार होना चाहिए भगवान से पर स्पेसिफिकली मान लो कि हमाएं सारे ओडियंस मेंबर्स के दिलों में प्यार है हनुमान जी के लिए राम जी के लिए इसके बाद मैं जान तो कि हर किसी को हनुमान चाली सा पता है हर को हनुमान चाली सा सुनता है पर सुन्दर कान में एक अलग पावर होता है मैं आप से य देखे सुन्दर कांड जब मैं करता हूँ और माना हजारों की भीड़ बैठी है तो जरूरी नहीं है कि वहाँ सब पार्ट कर रहे होते हैं सुन बहुत लोग रहे होते हैं कभी कभी हमें पार्ट से ज़्यादा सिर्फ शर्वन करने में बहुत आनदाता है आख बंद करके हाला कि हम उसको चाहे जानते भी लेकि तो भी न बोले उसका रस लेना आनद लेना तो सुन्दर कांड के लिए तुलसीदाज जी बता रहे हैं मैं क्या बता हूँ आपको दखिए जब सुन्दर कांड विराम होता है जो भी यूद सुनेगा इसको जो भी सुन रहे है उसमें तुलसीदाजी अब सुन्दर कांड विराम कर रहे हैं लास्ट विलकुल तब करें सकल सुमंगल दायक रगुनायक गुनगान क्या करता है सुन्दर कांड सकल सुमंगल मंगल नहीं मंगल में अमंगल होने की संभावना है हर शुब लाब नहीं होता और हर लाब भी शुब नहीं होता ऐसे हर मंगल भी मंगल नहीं होता लेकिन सुन्दरकान मंगल नहीं देता राम जी मंगल भवन मंगल हा रही है हनुमान जी मंगल मुर्ती मारूति नंदन है यह मुंबई में गणपती बप्पा को का जाता है जय देव जय देव जय मंगल मुर्ती मा भगवती जगजन्नी आदी शक्ती जगदंबा या देवी सर्व मंगल मंगल ले तुलसिदाज जी की रामचैत मानस मंगल करनी कलिमल हरन सब कुछ मंगल है लेकिन सुन्दर कांड में क्या शब्द प्रोक किया सकल मंगल दायक नहीं सु मंगल दायक मंगल नहीं सु मंगल रगुनायक गुनगान तुल्सी दाजी ने लिखा रगुनायक गुनगान किसी ने का बाबा इतनी साथ कांड की मानस लिख दी एक हनुमान जी के हिस्से में आया उसमें भी लिख दिया रगुनायक गुनगान जब सुन्दर कांड हनुमान जी का है तो आपको लिखना चाहिए सकल सुमंगल दायक श्री हनुमत गुनगान तो उलसी दाजी ने का मैं आपकी बात समझ रहा हूं लेकिन मेरी बात भी समझो हनुमान जी एक ऐसे परम सादू है एक ऐसे परम देव हैं जो निजगुन श्रवन सुनत सकुच आई जो अपने गुनों को सुनकर सुकुच जाते मैं आपको कहा रहे वार अनवीर जी आप तो और उस समय आप यानि कि अपने गुनों को सुनकर सकुच आ जाए आपकी कोई परिशनसा करे आप फूल जाए अरे इतना ही ने और भी है लेकि हनुमान जी की आप तारीफ करो मैं कहता रहता हूं जब सुन्दरकान शुरू करता हूं तो कहता हूं कि आप हनुमान जी के मंदिर में जाए और बार बार जाकर काओ जाए हनुमान जाए हनुमान जाए हनुमान सुनेंगे ही नहीं एक बार कह दो जैसी आ रहा हूं कितनी भी भीड़ लगी हो, पंडी जी को भी कहेंगे, यार इस बंदे को तड़ा रोक लो, जैसी आरा, क्यों उसने मेरे मन की बात कह दी, देखो ये कई उधारण है, हनुमान जी को उनकी तारीफ करोगे, उनकी प्रिशंसा करोगे, तो चुप हो जाएंगे, जैसे सुन्दर कान से पहले किशकिंदा का अंतिम दोहा गया जाता है, तब सुन्दर कान शुरू करते हैं, ये संतों का नियम है, आज भी जहां भी सुन्दर कान होता है, तो किशकिंदा का अंतिम दोहा, वहाँ श्टार्टिंग क्या है, हनुमान जी तो सब भूले बैठे हैं अपनी शक् बाई, संपाती ने कह दिया कि जो डांग इसा तो जो जन सागर, जो ये सागर लांग जाएगा, वो ये सीता को पालेगा, मैंने देख लिया, मैं देखाओं तुम ना ही गीधही दृष्टिय पार, बोड़ बयाओ, नतकरता हूँ, कचुक सहाई तुमार, अब मैं बूड़ा रही है, सब समझ गया, पक्का हो गया, अब जाये कौन, जामन देखाओं खड़े कर दी, क्या कह दिया, जो अब भगवान वामन का अतार लेकर के आये थे, मैंने दो घड़ी में भगवान की साथ पर दक्षणा करी, अब ये पास्ट की बाते हो रही है, खड़े हैं जाता था, जा हमारे लोग कहते हैं, तो अब क्या करते हैं, अब नहीं, सब कहरें बंदर भालू है, अब बताओ ना सागर पारता हो जाना है, उसी टाइम देखा एक निकल करके आया हूँ, कौन, बाली का वेटा अंगद, हड़ जा, हड़ जा, हड़ जा, हड़ जा, हड़ पड़ है, अंगद नहीं का पूरी बाद सुनो, क्या, जी असन्षय का चुफिरती बारा, लॉट कर नहीं आ सकता, तो भाई तेरा जाने का क्या फायदा लॉट कर नहीं आ सकता था, अब ऐसे बंदरों ने अपनी अपनी शक्ती, ऐसे जूटी यहां की, तो जामद बूडे एक्सपिरियंस स्वाम थे अबसे बूडे, वो समझ गए कि सब दींगे मार रहे हैं, करना किसी को कुछ नहीं है, ना जाना किसी को, यह सब ऐसे ही बस। तब देखा जामद इने ऊपर से आवा जा रही है, राम, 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 ना जरूर अख़ा कर देखा मैं आपको आज वो सुरूप देने के लाया हूँ अनुमान जी का मेडिटेशन करते हुए सब कुछ करता है लेकिन आदमी चुप बैठा रहाता है मौन बैठा लेकिन आवाज आ रही है निरंतर राम नाम नहीं चूट रहा है चाहे मौन में हो तब भी राम चाहे पराक्रम में हो तब भी जाय श्री राम चाहे किसी पर मोठिका का प्रहार हो रहा है तब भी राम और किसी को प्रेम से मिल रहे है तो भी जैसी आराम और जीवन में उचाई मिल रही है जिस तल पर खड़े हो करके हनुमान जी ने च्छरांग लगाई लंका जाने के लिए तो इतनी उचाई पर गए जैसे प्लेन एक दम जाता है और जाकर फिर लडखडाता है ना उसको समालता बैलंस करता है तो हनुमान जी उपर जाती क्या करते है बार बार रगवीर संभारी यानि कि जितनी उचाई जीवन में मिलती जाए उतना राम नाम का भज़न बढ़ाते जाओ उतना राम राम बढ़ाते जाओ वहाँ जाकर अगर बैलेंसिंग दिगड गई राम नाम छूट गया तो फिर वो वहीं आ जाओगे उपर से इसलिए मेरे राम की कृपा से सब काम हो रहा है मिलकुल यह सना आपने हो जाए मैं बहुत बड़ा फैन हूँ आपका तो मैं आपसे कह रहा था राम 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 सदा राम राम एती राम आमरतंते अनुवां जी का सुभाव सदा राम अमानन दनिश्कंद कंदम नमंतं पिबंतं हसंतं सुजंतं हनूमंत राम अमंतर वजंतं नितांतं एकांत में हो तब भी राम मस्ति में हो तब भी राम लेकिन अब देखो समुंदर पार जाना है राम जी ने मुद्रिका दिये वो भी उनी के जनियों में है जो मुद्रिका देनी है सीता जी को वो भी उनके पास है और वो ही बंदा राम जेपरा है जहां मंद्रिय देखा और क्या बोले पवन तनय भल पवन समाना तारीफ शुरू करी प्रशंसा जो मैं आपसे कहा रहा था ना नुमान जी की प्रशंसा अगरों वहां आ गए हूँ कहाँ रीच पति सुन हनुमाना काचुप साद रहे हूँ बलवाना लेकिन वो तो राम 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 सोचा तारीफ थोड़ी कम होई है और बोलो पवन तनय भल पवन समाना आपका बल पवन के वेग लजा जा जा ऐसा बल है बुद्धि विवेख विज्ञान निधाना बुद्धि जाए हनुमान ग्यान वुल सागर ग्यानी कोई फरक नी बड़ा चुप बैटे करते रहो तारीफ पवन तनय भल पवन समाना बुद्धि वेख विज्ञान निधाना फिर बोले कवन सुकाज कठिन जगमाई बताओ कौन सा ऐसा काम है दुनिया में जो आप नहीं कर सकते दुरगम काज जगत के जिते कवन सुकाज कठिन जगमाई जो नहीं होई ताथ तुम पाई फिर बिच्चो और मैं जो सुन नहीं यह तारीफ करते रहो जितनी करनी यह करते रहो कवन सुकाज कठिन जगमाई जो नहीं होई ताथ तुम पाई फिर बोले जामनत जी तोड़ा सा तही ले अच्छा यार दीकरने आया था राम काज लगी तव अवतारा इतना सुना और राम राम जपना नहीं छुड़ा जैश्री राम जैश्री राम सुनतई भय उपर वताकारा बैंकर मानो समुंदर के तड़ पर को सोने की दे खड़ी हो गई जैसे ही सोने के परवत के समान खड़े हो गई नमान जी पंच मुख है नमान जी के पंच मुखी है उनमें एक मुख है नरसिंग का वो नरसिंग वाला मुख ले आए कब कब कौन से मुख से कथा कहनी है जैसे अब यहां गर्जने की आशकता है सिंग नाद कर इबारा इबारा और फिर बोलने ले कहो तो अभी अभी लील इनांग उजलनी दिखा रहा इस पूरे समंदर को ऐसे चलांक का मानो पूरा पी जाओ पूरा अभी बताओ तो लील इनांग उजलनी दिखा रहा सहित सहाय रावने इमारी रावड के सब बंद राक्षसों को बार कर सहित सहाय रावने इमारी आने यहां त्रिकोट रुपा रही जिस्तिर्कूर्ट पर लंका बसी है उसको उक्षाड़ के लेऊं अब अनुमान जी ने भी सुचा यार ये तो कोई बुद्धी मानी का परचे नहीं है किसी बुढ़े के साथ राम जी ने बेजा है और तू उसकी इंसलेट कर रहा है तो उससे पूछना तो चाहिए यही फरक है हनुमान जी में और रावण में रावण के पास एक सबसे बुढ़ा था माल लिवन्त उसका नाना माल लिवन्त अती जरट निसाचर और हनुमान जी के पास भी एक बुढ़े थे जामवण मंत्री अती बुढ़ा बस फरक इतना है रावण ने कभी बुढ़े की मानी नहीं और हनुमान जी ने कभी बुढ़े की टाली नहीं रावण कभी पूछके नहीं चलता हनुमान जी बिना पूछके नहीं चलते इतना हडकंब मचाने के बाद इतनी दिर में तो बस सीधा टेक आफ हो जाता है लेकिन फिर क्या बोले ओर जाम ऑन तुम्हें पूछ ही मन में जाम अंदी सोच रहे है Unterstützung सब कुछ तो कह दिया तुरह अब क्या पूछना बागी रहे गया वाई जामवन तुम्हें पूछाओं तो ही उचित सिकावन दी जाओं, अब बताओ करना क्या है, जामवन दीन कहा, बस एतन करा हूं ताथ तुम जाई, सीता ही दे, कहो सुधियाई, जाओ, और सुनो आप पूछ रहे हो न, तो इतना ही करना, सीता को देखकर लोटाना, अब नहीं नहीं थी तो बुड़े से पूछा क्यों भाई आज कल मैं इसका उधारन देता हूं यूथ को कि जैसे यूथ है घर में बुड़े बुजूर गया है उनसे पापा एक फैक्ट्रियो और लगा ले पापा यार एक स्टूडियो और खोल ले पापा यार एक थोड़ा और अरे बीटा इतना ही बहुत है क्या जूरत पड़ी है बुडों ने मना कर दिया आपने जाकर वो काम कर लिया और जो वो काम विशाल बन गया फिर बटाओ काडी में एक दिन आउ पापा जो और ले जाओ यह देखो यह झा वधा आपका ही है जो आप मना कर रहे जाना वो प के बना करने पर हनुमान जी सब कुछ करके आ गए तो वो ही जामवंत जी राम जी के सामने जब हनुमान जी को पेश करते हैं तो ये कहते क्या नात पवंसुत कीन जो करनी इसको पंडिश जसराज जी ने आदा घंटा गाया अपने जीवन में ये चपाई होनी चाहिए एंच जी जो तुने मेरे लिए किया हजारों मुकों से भी मैं राम जी आपको बतानी सकता कि ये करके क्या आ गया ये है श्री हनुमान जी मौन तो इतने मौन कि मैं बात नहीं करता और जब बोलते हैं तो इतना बोलते हैं कि रावण ने तो छे परशन किये सुन्दरकाण में ये प्रोजी दो घंटे में कहा हो पाएगा छे परशन किये रावण ने सुन्दरकाण में कहल अंकेस कवंता है कीसा कई केबल घाले इवन की साकी धो शवन सुने नहीं मौई देखाउं अतिय संग सड़तोई मारे इनिस्टर की अपरादा को सड़तोई रप्रान के वादा चुप रहें छे परश्ण सुन लिये उसके और जब बोलने पर आये तो छे परश्ण के सुन्दर कांड में अठारा उत्तर दी रावन को सुन रावन ब्रमान निकाया पाई जासुबल बिर्चितमाया यहां से बोलना शुरू किया तो मौन है तो परम मौन है और जब उत्तर देने पर आये तो उत्तर भी इसलिए दे रहे है कि एक गुरू है रावन के शिव के रूप में भगवान महादेव के रूप में अनुवन जी गुरू है और अपने चेले को गुरू यह नहीं चाता कि इसकी नईया डूब जाए वो तो यह कहते है यार तू हाथ जुडवा ले हाथ भी जोड़े पिनती कर रहा हूं जोर कर रावन हाथ पैर जोडवा रहा हूं तेरे तू सीता को दे दे और मैं कहता हूं जा राम चरण पंकज उर्धर हूं लंका चल राज तुम करो अगर तुस्ते कोई लंका चीन ले गारंटी मेरी है मैं तुझे गारंटी देता हूं लेकिन तू सीता को तो छोड़ दे यार इतना समझाता है गुरू तो हनुमान जी ऐसा गुरू कौन है जय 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 हनुमान गुसाई तो सकल सुमंगल दायक तुलसिताजी को लिखना कहा चाहिये सुन्दरकाण में हनुमत गुनगाण लेकिन लिखा क्या तुल्सिताजी एकर मैंने लिख दिया हनुमत गुनगान तो कितना भी सुन्दरकाण पढ़ते रहे किसी को कोई मंगल वंगल फल नहीं मिलेगा ऐसे ही अनुमान चाली सामें चत्राइँ करी इर देखो श्री गुरु चरनसरोजरे निजमन मुकूर सुधार लिखना क्या चाहिए बरनाव हनुमत तो तुलसीजा जी कहते है अगर तुम एक पर बोल के देखो बरनौ हनुमत विमल जस, फिर मांगते रहना सब सुख लहें, तुमारी सरना अनुबन जे के यह मांगता रहें, जब हम कहते हैं ना बरनौ रगुबर विमल जस, तुमारी समीसा प्रूराम जे की कता नहीं जा रहा है, तो छुपचा बैड़ जाते हैं, फिर आप पूरे और भी मनौरत कर ले जा, जो मनौरत करना है कर ले, मैं पूरा करूँगा, और मनौरत जो को इलाव है, सोई अमित, जीवन फल पाव है, राम जी जिसको देते हैं, वो छिन भी जाता है, लेकिन हनुमान जी जिसको देते हैं, वो अमित जाता है, पर पहले राम जी की पूजा क आपकी समझ बदल रही है ताइम के साथ जो काम आप कर रहे हूँ अपने आज हनुमान चालीसा शो़ पर सुनाया हमें पर हर दिन हम शौर कि हनुमान चालीसा एक लीस जापते हो खुद के लिए समझ बदल रही है या आप समझ चुके हो समझना तो उनको कितने भी जन में ले लेगा व्यक्ति नहीं लेकिन एक उनकी कृपा का एहसास निडर रहे ना हो कोई भी हो अब मेरा सवाल समझ गया है मैं बोल नहीं पया शब्दों में पर जो मैं पूछना चाहरा था अब उसका जवाद है हनुमान जी की शरण वाला व्यक्ति उसकी पॉजिटिविटी देखने वाली होती है राख दुनिया का कोई काम ऐसा नहीं है जो मेरा बाबा न कर दे दुर्गम का तो एक बार आगे तो भट क्योंकि आप देखो आज दुनिया में जितने राम जी के मंदर नहीं इतने अनुमान जी के मंदर है और एक बार हनुमान जी का नाम आ जाए तो कोई भी हो सनातन धर्म का उसकी फिर कोई नेगिटिव वर्ड नहीं आ सकता हनुमान जी के लिए मौन हो जाता है फिर वो जाय हो नुमार, परम पावर है, से उपर कुछ नहीं है, परम साथू, अमर, अजर अमर गुण निधिसुत हो, करहु बहुतर गुनायक्छो, सीधा जी ने कितने आशिरवाद दिया है नुमार जी को, अजर, तु बुड़ा नहीं होगा, आज के किसी यंग वक्तियों कहते ज इसको ऐसा वर्दान दे दिया, इसको बुड़ा नहीं होगा, तब भी खुश नहीं होता है, फिर माने का अच्छा चल, अजर, अमर, तु अमर हो गया, अनुमान जी मनी मन सोच रहे हैं, शंकर के रूप में पहले ही अमर हूँ मैं, बहुआन मादेव का अवतार हूँ तो फिर माने का इसको अजरता से भी खुशी नहीं, अमरता से भी खुशी नहीं, फिर माने तीसा वर्दान दिया, गुण निधी, तो गुणों की निधी होगा, अश्ट सिद्धी, नव निधी, अश्ट सिद्धियां कौन सी, अनिमा, महिमा, गरिमा, लगुमा, इशित्व, विशित्व प्राक्य और प्रकाम में याठ की याठ सिद्धियां जिसके बीतर बसी हो और शंकर के कहलास पर तो जाडू लगाती है अनिमादिक सिद्धियां और भवान मादेव के उतार है और हनुमान जी इसके राखा नहीं है अश्ट सिद्धि नव निदिके दाता है जो पास है दूसरे को बाढ़ते जलो देते जलो देते जलो फिर इतना मिलेगा कल्योग में यही तो है इनकीन प्रकारें दान करें कल्यां हम अपनी कमाई का अगर दस्वा इस्सा निकालना शुरू करें दशांश करना शुरू करें जो हमें प्राप्त हो रहा है दस्वा बाढ लेकिन तुरी अंदर देने की शम्तद हो अगर वह भाव आपके अंदर होता है देने का एक अगर एक इंकिन होगि आपकी देने की और Alt जा यह व्यक pessoalि में घृट कर रहा हम बहुत कुछ होने लगता लगी में देते रहू पर यह आज के जमाने में बहुत लोगों के लिए मुश्किल होता है इंटेंशन मैं लोग देना तो चाहते है पर एकदम कोर में अगर आपकी इंटेंशन है देने की तब जिन्दगी बदल जाती है जिस तरह से जब मैंने पहली बार आपकी आवाज सुनी मेर पहली थौट यह थी कि इनकी कनेक्शन है हनमान जी के साथ इसलिए ऐसी आवाज निकल के आ रही है इसलिए मैं आपसे मेरे खुद के कुछ सवाल पूचा चारो आपके बारे में आपका बच्पन क्या साथ था मतलब क्या हुआ आपके बच्पन में कि इतनी ज्यादा साथ साल के उमर में पर बच्पन में काफी ज्यादा दर्द देखा है मेरे अनुसार मतलब देखा था काफी ज्यादा दर्द और उस दर्द को हनुमान जी चीन कर लेके चले गए और मैं बहुत तगड़ा बन गया mentally speaking बच्पन में और I feel कि उस ताकत की वज़े से जो भी जि अभी तो और होगा आपका पुरा भारत पुरा विश्व यह देखे का कब आएगा पॉडकास कब अनुमान जी के बारे में और आएगा यह आपको समझाने की जुरत नहीं है आपको पता है मैं आपके एक दो देखे थे तो आपने उसमें का कि मैं बच्पन से नुमान चाल इसा के लिए कोई ध्यान लगाने की जो रद नहीं है अभी आपने का अंदर भक्ति हो ना हो आप तो पढ़ो यह लिखा जो यह पढ़े पुरुष नपुनसक नारिवा जीव चराचर कोई जो यह पढ़े हिंदू हो मुसलिम हो इसाई हो सिक हो जो यह पढ़े हनुमान चा इसाई हो यह सिद्धी क्या गारंटी है तुलसिदा जी कहते है गारंटी मैं थोड़े ना ले रहा हूँ कौन ले रहा है साखी गवरी साई गवरी के ईश कौन भगवान शिव जैसे कोर्ट में गीता पर हात रखा एक कसम कहते हैं कि मैं जूट नहीं बोलूँगा ऐसे शंक प्राप्त होगी साक्षी गारंटर मैं हूँ तुम पढ़ो तो आप ये छोड़ दो कि मुझे मन से पढ़ना है तन से मैं तो आपको बता हूँ स्कूटी चलाते चलाते ही पढ़ता हूँ मेरा कोई घर का काम है स्कूटी पर दौड लगा रहा हूँ मैं इदर उदर कहीं जा रहा हूँ कार में बैठते ही फस्ट नियम है हमारा सुन अनुमान चाली सा करने का और यह मैंने जो मेरे पास अटीचर सी गाड़ी थी स्टाटिंग तब से स्टाट किया आज श्री अनु गाड़ी में करके आया हूँ मैं आपकी गाड़ी में करके आया उसको तो 731 अनुमान चाली सा आज फेस्बुक पर हो गए यह तो एक काउंटिंग इसलिए कि उसको बहुत लोग सुनते हैं 10 सुने 20 सुने 50 सुने 100 सुने कुछ लोग ऐसे भी जो मैं को बोलते मारा जी आपक देवता जितने भी देवता हैं वो क्या चाह रहे हैं कि यूथ इतना जाधा कनेक्ट क्यों हो रहा है सनातन धर्म के साथ कुछ तो हो रहा है उस दुनिया में बाड़ा गई है राम नाम की मैं यह जानना चाह रहा हूँ कि क्यों और कोई तो वजह होगी कि आपका सॉंग यह सब लोग मिलें मैं सीख रहा हूँ दुनियावी सीख रहें पॉडकास के तुरू पर इसके पीछे कुछ तो वजह है उस वजह के बार में मैं बहुत ज्यादा सोचता हूँ और मुझे अब तक जवाब नहीं मिला है मैंने इससे पहले आपका पॉडकास कभी नहीं सुन पॉडकास सुने ब्रह्मकुमारी जो अद्बो अद्बो नो वर्ड्स उनके लिए उनको प्रणाम बोलिएगा मेरा और उसके बाद सुना मैंने सौनुनिकमसा ओ मतला इतना डाउन टू अर्थ को ही होता है लेकिन सब के जीवन में आपने देखा शेहनुमान जी कही ना कही आपने डाला ना ओबामा भी डाल के रखते हैं हर समय उनकी हाँ यह मिलेगा देश में रहो विदेश में रहो कितने भी बाउंसर रख लो बाडी गार्ड रख लो हर जगा हमारी रक्षा नहीं कर सकते लेकिन तुम रक्षक काहू को डरना जिसकी रक्षा हनुमान जी करें उसका बिगाड़े कौन इसलिए बस अभाय हो ही जो तुम्हाई डिराई भगवान की भक्ती अनुमान जी की भक्ती तो व्यक्ती को निडर करती जाती वो सामने वाले की सुन लेता अच्छा चीक जब बेटा मैं बोलूँगा न तब जब आप गीद गारे तो आपको दिखता क्या है मतलब मानलो आप हनुमान चाले साथ गार हो दिखाई क्या देता है ये स्मरंड उस समय जैसे मैंने का जय हनुमान ज्यानegंसागर तो मैंड में ये तोटर रच ए हनुमान जी आप तो परम घ्यान किसागर है जाए का पीश आप बंदरों के इश हैं बंदरों के राजा है उस समय माइंड में किया ना सब बंदर खड़े हैं और आप उनके बाउस हैं तीनों लोग जागर तीनों लोग जानते हैं राम दूत इतना उने के बाद भी हैं क्या दूत राम दूत लेकिन अतुलित बलधामा यहां एक बात आपको बोलूँगा अरन्न का अंड में है शायद अतुलित बल अतुलित प्रभुताई मैं मतिमंद जान नहीं पाई जब सीता जी के चरण में चोच मारी इंदर के बेटे जयंत ने जो कि राम जी सीता जी की एकांत में चोटी बना रहे और अपने हातों से उनको आभूशन धारण करा रहे वन में कौन सा आभूशन कोई माला कोई पुश अपने हात से शिंगार कर रहे राम फीके नहीं है श्री कृष्णे ने तो सब कुछ किया टेलर तो सारा रहल सल तो सारी राम जीने की है बाद में तो सिर्फ पिक्चर मनो शूट हो गया है बस शुरुवात तो महां से तो निजिकर भूशन राम बनाए इसके संत दो अर्थ लगाते एक तो निजिकर यानि कि अपनी ब가ईयां को भी आवुशन बना दिया और सीता जी को मनो गलबईयां दाली एक पती पत्नी एकांत में बैठे हूं चाहिए अंबर के नीचे वेठे खुलayan आकाश के नीचे, एकांत में नहीं किसी कमरे में नहीं, किसी कुटियां में नहीं एकांत में अंबर के नीचे बैठे राम जी और मानो सीता जी को ऐसे करके गलबईया डाल ले तो इसमें क्या बुराई है लक्ष्मन जी तो लकडी काटने गए है अकेले में इसमें इंद्र के पुत्र जैंत ने सीता चरण चोच हती भागा सीता जी के चरण में चोच मार कर भाग गया राम जी ने देखा और ऐसे करके एक सींख उटाई प्रेरित मंत्र ब्रम सरधावा वो छोड़ दी अपने बाप के लोग चला गया इंद्र लोग ब्रम लोग चला गया शिव लोग चला गया सब चला गया चला गया किसी ने निका बैड बिजा इंदर ने का जल्दी जल्दी निकल पापा अरे छोड़ पापा देख पीछे बाण लगा ते रहे लगा क्या था सीख तब नारज देखा विकल जयनता लागी दया को मलचित संता अरे भाई जिसका आप राद किया माफी उससे मांगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग आके राम जी के चरणों में माफी मांगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग अतुलित बल और हनुमान जी कौन है अतुलित बल धामा अब एक बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि हनुमान जी में जो कुछ भी उतर रहा है वो सवश्री राम से ही आ रहा है अगर हनुमान जी राम दूत अतुलित बल धामा है तो मेरे राम जो भी अतुलित बल तो रामदूत अतुलित भलाद्हामा ए अनुम जी आप अतुलित भल के धाम है और हैं किसके लाल अंजनी पूतर बेते को माँ का नाम ले दो ना तुझे तेरी माँ की कौसम है है अंजनी के लाल तो फिर वो और भी करुणा से देखता है यार तो मेरी मा की दुआई दे रहा है मेरी मा का नाम ले रहा है अभी मैं आपको आपकी माता जी की नाम से पुकारू उपादी तो यही दी जाते हैं आपको भी कोई दन्य है आपकी जन्नी दन्य है आपकी मा की कोक दन्य है आपकी मा सुन जन्नी सोई सुत बड़ भागी जो पितमात चरण अनुरागी मा वो धन्न है जन्नी जन्ने तो भक्त जन के दाताया शूर नहीं तो जन्नी बांज रहे काहे गवावत नूर तो हनुमान जो कहते हैं अंजनी पुत्र जैसे हनुमान स्तवर में तुलसिदाज जी ने लिखा है अंजने या मति पाट लाननम कांचना द्रिकमनी ये विग्रहम पारिजात तरु मूल वासिनम भाव यामी पवानन दनम हे अंजने हे अंजने साउट में बहुत बोगा रहे जाता है अंजने ऐसे करके बैरोज यग्ग करता हूँ मेरा नियम है रोज यग्ग करने का अब जैसे आज मैं यहां आया यहां यग्ग नहीं हो पाया सुबह जल्दी निकल गया तो मैं जब घर जाओंगा तो रात को आदे घंटा मुझे यग्ग में लगता है रोज यग्ग करना रोज मंदिर जाना यह हर व्यक्ति को सीखना चाहिए लेकिन इस समय हम क्या सोच लेते है अरे घर में ही भगवान है घट में ही भगवान है कहां भगवान नहीं है तो भाई हवा तो सब जगा है लेकिन कार में हवा बरवानी हो तो फिर, वहां ही क्यों जाना पड़ता है जहां से हवाँ बरती है पानी तो सब जगह भी आपसे कोई पानी देना और धरती खोद लो, पानी पीलो भाई पानी तो मटके मेंसे लाना भी पड़ेगा गिलास में लेकर के, थोड़ा सा पीना ही पड़ेगा तो कहने का मेरा भाव ये है हम स्मरण करें उन बातों को इससे क्या होती है जैसे मैं रोज यग ये करता हूँ तो मैं जब कल यग ये कर रहा था तो मुझे बता था कि आज का यग ये नहीं हो पाएगा तो मैं आपके लिए भी प्रातना कर किया है क्या प्रातना कर की मैंने सबसे पहले वो श्लोग आपके नाम करत क्या रण में वीर लकिन इस चेयर पर बैठे तो यहाँ भीरता भी चाहिए और यहाँ धीरता भी चाहिए फिर मैंने अपने मन में ये कलपना की कि जुनके पास मैं जा रहा हूं कि है श्री आनुमान जी आप उनको दो चौपाई आपके लिए मैंने पहली सब सुख लहें तुमारी सरना कि आपको आनुमान जी दुनिया के सब सुख दे तुम रक्षक आप देश में रहो विदेश में रहो बाहर रहो कहीं भी रहो मुंबई में रहो दिली रहो आउट बस आनुमान जी आपकी रक्षा करें तुम रक्षक काहू को डरना स्वाहा दूसरी चौपाई आपके लिए मैंने क्या रखी कि आपको सब सुख तो मिल गए लेकिन अब आपका कोई और भी एम है क्योंकि आपका काम हो रहा है माइंड से आपको यह सोचने कि मुझे अब क्या देना है मुझे अब आगी क्या देना है हम सब का काम माइंड से चलता है कि हम मैं मंच पर बैठा हूं तो मुझे क्या देना है क्या परोसना है तो उसके बाद दूसरी चौपाई आपके लिए रखी कि आप जो भी अब मनौरत करें और मनौरत जो कोई लावे सोई अमि को और अच्छा ऐसे ही देती रहें जिसे मीडियम के थे मैं वस माध्यम मैं वसे माध्यम बड़ पर मेरे दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा ग्रैटिटूड है थैंक यू सब धन्यवाद कहना चाहिए यह पॉडकास का अंत नहीं है हम सब आपस में भाई है आपकी उम मेरी उम्र हम सब यूवान है और इस समय हमें बहुत जरूरत है कि हमारी यूवानी बटके ना वासना में काम में करोध में मोह में लोब में एंकार में पता ही नहीं क्या हो रहा है क्या करना है क्या नहीं राम नाम लेने को बोलो तो अरे अभी उम्र है राम नाम लेने की त तो भाई कब आएगी उम्र, भगवान को फल चड़ाओगे, तो कोई बासी फल चड़ाओगे, कि कोई ताजा फल चड़ाओगे, तो युवानी तो ताजा है, धरो ताजा चड़ाओ ना, उड़ापे में क्या, जब इदर से पानी बह रहा है, इदर से नाग बह रही है, तो विक्ति यही आया है, सब को पता है कि इतना सब कुछ करन्य के बाद जिस दिन मैं मर जाओँगा, तो यह सब खतब हो जाएगा, जित्णा मैंने किया, सब खतब है, इसलिए करने सब यही आया हूँ, राम भजने आया हूँ, लेकिन उसके साथ मेरी कुछ जम्मेवारिय मेरे जिन्दगी जीने के लिए मुझे बहुत से जरूरते है या मैं एक मनुश्य के जीवन में हूँ तो मैं संसार को क्या दे करके जा रहा हूँ ये सब करने के लिए परम शक्ति श्री हनुमान जी का आश्रे ले लो ना और हनुमान जी का आर्थ है हवा आप भोजन के बिना कुछ दिन रह लेंगे आप जल के बिना भी रह लेंगे कुछ दिन लेकिन अगर डॉक्टर ये कह दे कि बस सांस ने काम करना बंद कर दिया है हवा नहीं आ रही है तब क्या हुआ कितनी दिर रह लेंगे हवा के बिना तो जिस भी व्यक्ति के अंदर हवा जा रही है लोग कहते हैं भाई इसकी हवा निकल गई हवा नहीं निकल गई है अनुमान जी निकल गई जिस भी व्यक्ति के विए चाह बिल्ली हो चाह कुटा हो चाह कोई भी जो भी श्वास ले रहा है पेड़ भी हो जहाँ भी श्वास है वश्री हनुमान ची ही है वात जातम नमामी पवन तने बल पवन समाना पवन तने संकट हरन पवन के पुतr भावा का बेटा हवन डॉक्टर एक बार कहते जी बस कुछनी रहा, सांस नहीं आ रही जल नहीं जा रहा, कोई बात नहीं आईसियू में पड़े है, बोजन बंद कर दिया, दोचार दिन चलो, कोई बाद नहीं है, हवा नहीं जा रही है, पंपिंग करो, तेज करो, और दबाओ, वेंटिलिटर पर डाल दो, क्यों डाल दे हवा नहीं जा रही है, हवा नहीं जा रही है, हनुमान जी नहीं जा रहे है कि आपके सपनों में कभी प्रकट हुए हनुमान जी क्योंकि आप दिन भर उनकी शद्दा में रहते हो मान लो एक दिन अगर आपने बहुत ज्यादा ही भक्ति के साथ सुन्दर गान बोल दिया तो रात को क्या होता है मैं उनकी क्रपा को लेकर गोम रहा हूं और उनकी क्रपा का एहसास मुझ से सब कुछ कर वा रहा है कभी-कभी आदाने जो मजा प्यार में और इंतजार में हो मिलने में नही नही मैं कभी नही चाहता ना मैं आ डंबर करना चाहता हूं क्योंक्षुमत्कार कर दूँगा ये कर दूँगा मैं आपको सामने बात आई यह जो आप कह रहे हैं अभी मैंने हनुमान बाहुग गाया यूट्यूब पर मेरा अपना भी चैनल है रसराज जिमाराज के नाम से चोटा मोटा चैनल है हम सब जानते हैं तो हनुमान बाहु गया है तो मैं अभी द्वारिका दिली में सुन्दरकांट कर रहा था तो बाद में वो बंदा बहुत रोने लगा और उसके बाद बुला मैं कुछ माइक पर बोलना चाहता हूँ उनके बेटे के लिए मैंने सुन्दरकांट किया था उनकी बेटे की विवाप तो अब जो सुन्दरकांट को उन्हों ने बोला महरा जी मुझे गले में कैंसर होया था और मैंने सुना था कि आपने बोला था कि अन्मान बाहूग रोगों से निवर्ति क्योंकि तुलसिदाजी को जब भेंग कर रोग हुए तब उन्होंने अन्मान बाहूग लिखा तो कहता है मैं रोज सुनता था उसको बस अपने बिस्तर पर लेटे लेटे और आज वो दिन है कि मेरा ब्लड वो दले का कैंसर का तब हो गया ये उसका मानना है और मैं ये तो कोई बड़ी बात ही नहीं नासे रोग हरे सब पीरा ये मैं आपको बताओं किसी को एक और ब्लड कैंसर था उसको मैं ऐसे ही जाकर रहे कोरोना टाइम में मैंने का मैं आपके घर वो मेरे बहुत खास है नाम लेना ठीक नहीं है बहुत बड़े हमारे तो मैंने का कि मैं आपके घर सुन्दरकाण उनके वीला गया मैं संधरकाण मैंने करने से पहले जो मैं यग्य הרमे करता हूँ वो उनके हे हां किया उसमें मैंने ना सहरो घरे सब पीरा इसका संबूर रखे हनुमान चालीसा से यग्य किया अरामरकしたस्तोत्तर से यग्य किया जिसले मैं रोज करता हूँ उसके बाद फिर सेखेガं सुछुट्र किरभा करेंगे पंद्रा दिन बाद वो एगेटिव होगостоं ब्लड गंसर गतम होग्या अब मैं करने कर दिया किसने कर दिया हमین करने कर दिया ने सोचतां मैं अभी एरपोर्ट से चला तो हनुमान रोड आई बीच मेरा हनुमान रोड आया क्या है यहां आया तो आपके गले में हनुमान जी यहां बैठा तो हनुमान जी मैं गाड़ी में बैठता हूं तो हनुमान चालीजा करता हूं ये सब मेरे पास राम नाम का रहता है ये मेरे पास माला इसके अंदर रहती है इस पर जबता हूँ ये मेरे पास हमेशा बैर खा रहता है इस पर जब समय मिलता है राम राम जो मेरा गुरु मंतर है तो जबता रहता हूँ और क्या करना है अनुमान जी साथ में हैं अनुमान जी स्वामी राम कृष्ण परभंस्तो मा क्यू पास ना करते थे मा मा आमी दूरगा दूरगा करते करते ब्योश हो जाते और रगट हो जाती थी मा कभी भोजन लेके तो कहते उनके स्थनों का उभार आ गया था चाती पर स्थनों का उभार आ गया मा क्यू पास ना करते गरते इष्ट उतर नहीं लगता है यह नहीं फैला आ रहे हैं और वो कर रहे हो सब ऐसे नहीं उतरता इष्ट इष्ट तो चहरे पर आ जाता है हनुमान जी की भक्ती करने वाले का चहरा बोले लगता है ताकत और शांती और विनम्रता विनम्रता उनके जैसे विनम्रता और हर समय परसन्नता किसी ने कुछ कहा अच्छा ठीए गया हर समय परसन्नता और फिर डाउन टू अर्थ हनुमान जी का सबसे बड़ी क्वालिटी है सुन्दर कंड में पांच बार बड़े बने और लेकिन यह नहीं बड़े ही बने है मा के सामने जाओ भी मैंने आपको अकनक भूद राका और शरीरा भेंकर रूप दरा और सीता जी ने का बस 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 बिटा बस सीतामन भरोस तब भायो तो तुरंट क्या लिगा तुलसीदा जी ने पुनिला घुरूप पुनिला घुरूप पवंस लएयो हनुमान जी इसका में लोग क्वालिटी यह काम करते बड़े बन के रहते छोटे और हम लोग काम करते बड़े छोटे अब बनते हैं हम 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 एटम बंस बजते हैं अपनाब को यही है अनुमान जी की भक्ति करने पर अगर उचाई जीवन में प्राप्त करने के बाग आपके इंदर डाउन टू अर्थ नहीं आया आपको जुकाव नहीं आया विनमरता नहीं आयी तो आपने कुछ नहीं पाया दो कौडी का है आपका सम्मान दुनिया ये कहे मिलते ही आपसे यार बंदा है जितनी उचाई है उतना सरल है गाड़ी में जाते कभी किसी गरीब आजमी देखे शीशा खुल जाए ना इदर आ विटा कोई हमारे पास हमारे वरकास काम करते हैं सब जो हमारे साथ काम कर रहे हैं कभी उनके लिए कुछ कर रहे हैं किसी की दुख देख करके हम दरवीत हो जाए तब हनुमान जी के भगते हैं और हम बड़ा बहुत बनना चाहते हैं मलब नकली दिखावा हनुमान जी जब उपर बैठे हैं तो दूसरी बार रावन को देख रहे है पहली बर कब देखा जब सोया था लंका में गोमते गोमते देखा जैसे ही रावन के महल में उसे मच्छर बने गोम रहे हैं मच्छर जोटा जैसे ही देखा इतनी सुन्दर इस्त्री रावन की सेज प दिखता है भगवान उसको तजोग चौथ के चंदर की नाई सुन्दरकान भगवान उसको चौथ के चंदर्मा की तरह त्याग देते चौथ का चंदर्मा जिसको भगवान श्री कृष्ट ने देखा था और कलंग लग गया था इसलिए उस व्यक्ति को भगवान ये समझे लेता है कि तुही कलंक है तुही चौत का चंद्र में आप तुझे कभी देखूंगा नहीं और आप सोचो जिसकी और भगवान देखना बंद करते हैं वो क्या कर लेगा जी आपने हमारे कोई भी तंत्र के देखें कभी तंत्र को लेकर हमने कुछ एपिसोर्ट बनाए उसमें बेसिकली तंत्र होता क्या तंत्र शब्द का एक बुरा नाम हो चुक है संसार में दुन्या में और वो आक्शली बुरा शब्द है नहीं तंत्र को अगर हम इंग्लिश में टांसलेट करें उसका यह मतलब टेकनीक जैसे रोजचर्मा का बैटिंग टेकनीक सही है उसी तरह तंत्र एक टेकनीक होता है मतलब अगर आपने तंत्र सीखा तो आपकी पूजा की इंटेंसिटी आपकी हवन करने की इंटेंसिटी बढ़ेगी और इस संसार में जो भी पूजा करता है जो भी मंत्रजाब क करते हैं वो अभी सही तंत्र कर रहा है ठीक है ये मैंने जाना है तंट bankrupt से बात करने के बाद राजशीं नंदी सहोज जैसे उन्होंने पंच मोगी हनुमान के बार में बात करी दो सवाल आपके पहला सवाल ये कि आपके लिए 15 मोगी हनुमान यह तांतरिक मंत्र माने जाते हैं थोड़े से ज्यादा पावर वाले इन दोनों चीजों के बार में जो भी आपको कहने आप कह दो देखें मैं तो पजमुकी हैं क्योंकि मैं तंत्र में बहुत विश्वास नहीं करता हूँ और मैं तो यह मानता हूँ कि जो भी चौपाई है वो रामचा इत्मानस की एक-एक मंत्र है दृष्टा बनके मंत्र की साधना करते रहे यानि कि मैं तो यह मानता हूँ अगर मैं बोल रहा हूँ तो मुझे तो यह लगता है कि यह मंत्र है और जिसमें पॉजिटिविटी हो ऐसी डरावनी, तंत्रिक या तंत्र वाली भक्ति इनका मैंने ये सुनाय कि ऐसा करने वालों की अंत भी बहूत अच्छा नहीं होता जो मैंने सुनाय रही है कि मतलब भक्ती शात्विक हिरे है भक्ती सुतंत्र सकल गुण खाणी सात्विक थे ह zalई और मैं जो आप पंचमुक है पन्चमुक मिले हैं शिव कहुँ नहीं? पंचानन. एकानन, चतुरानन, पंचानन राजे जो लिए घुtså आरति में घाते गाते हैं. भागौन मा देव कहुँ नहीं? पंचानन. पंच आनन जिनके पांच मुख है तो उन मुखों को हम क्या समझते हैं एक मुख है शिव का राम जपने के लिए तुम पुनि राम राम दिन राती वही मुख हनुमन जी का लगा दो एक मुख है हनुमन जी का राम जपने के लिए एक मुख से भगवान शिव मौन बैटे है मौन बैटे पारवती भला उसर जानी मौन बैटे जाकर कर के तुरिन पूछ लिया पारवती की दूसरा मुक मौन तीसरे मुक से कथा भगवान शिव सदा कहलाश पर कथा का गायन करते रहते हैं पारवती के सामने और जब सती जल करके भसम हो गई जब कोई सुनने वाला नहीं बचा तो काग बुशुंडी के आश्रम में जाकर सुनते हैं जो कथा के बिना कभी न रह पाए और ऐसा मानना है दुनिया में कि दुनिया की कोई कथा ऐसी नहीं है कोई राम चर्चा ऐसी नहीं जाहनुमान जी ना बैटे हो इवन यहां भी यत्र यत्र रगुनात अकीरतनम तत्र तत्र कृतमस तका अंजलिम वास्पवारी परिपूर्ण लोचनम मारुतिम नमत राक्षसांतकम जहां भी राम चर्चा होगी राम कता होगी राम का नाम होगा वाह नुमान जी चुपचा आप कोने में बैटे हैं यह बड़ी लंबी कानी है दिखना क्यों बंद हो गया तुलसिदास जी के संकट मोचन रुमान जी के बारे में सुना होगा आपने काशी में शौच करने गए पीपल में ऐसे ही जल चड़ाया और जैसे ही जल चड़ाया हाँ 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 भूत प्रवट हो गया और मांग ब्रहमन क्या चाहिए तुलसिदास जीन देका भूत तो भूत ने का मांग क्या चाहिए आप मुझे क्यों देना चाहते हो क्योंकि मैं यहां पता नहीं कब से प्यासा था तुने आज पानी डाला मेरी प्यास बजगी तुने मेरी प्यास बज़ाई है तुलसिदास मैं तेरी प्यास बजा दूँगा तुलसिदाजी ने का अपनी तो एक ही प्यास है कोई मुझे राम से मिला दे भूत ने का राम जी से मिलने के लिए तो पहले उनके पीए से मिलना पड़ेगा डिरेक्ट तो नहीं मिल जाएगा तो तुलसिदाजी के मुख से निकला अचा हनुमान जी से गायब क्योंकि भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे भाग गया तुलसिदाजी ने माता पड़ लिया तेरी किसमत फूटी की फूटी है तुझे एक आदमी मिला या चाहिए भूती मिला अनुमान जी राम जी से मिलाने वाला है तुने वो भी खो दिया आदमी वादे का पक्का हो या ना हो भूत तो होता ही है तुलसिदाजी थोड़ा आगे चले जाके भूत फिर पकड़ हो गया आए तुल्सी, अम्मत उसका नाम लेना, तुल्सीदा जी समझे, ठीक है, बोले देख, काशी में दंगा के घाट पर एक कथा होती है, और वहाँ जो सबसे पहले आए, सबसे बाद में जाए, वोही तेरा वो है, तूत नाम नहीं ले रहा, तुल्सीदा जी समझे, कथा का टा इमता तीन बजे दो पैर को, तुल्सीदा जी पहुँच गए बारा बजे, राम, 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 नंगे पाउं चलने वाला सादू, ये आजान बहुत है तुल्सीदा, जैसे राम जी है ना, आजान भुज, शरचाप धर, संग्राम जित करदूशनम, श्री राम चंद्र, क्र पालु भज मन, हरण, भवभयदारु नम, ऐसी लंबी बुजाएं थी तुल्सीदास की, यहीं, लंबी उंची हाइट, और एक नमक की डली रखने वाले जोली में, किसी ने का वावा, इतने वहरागी हो, नमक की डली क्यो रखते हो, बोले इसलिए कहीं वहराग्यता का अब इमान ना आ जाए, हर समय राम, राम पहुच गे और जाकर के कता में अपना आसन बिछाया, और ऐसे करके राम माला निकाली, सोचा यार तू सबसे पहले आ गया, अब जैसे हनुमान याएंगे पकड़ लूगा, ऐसे जैसे बंदा सुभाव है, बैठे का तो इदर वहा कर देखा, तो दूर, कौने में देखा एक कोड़ी बैठा, ठना गया माता, और वह या लगता यही मेरे हनुमान जी है, सोचा यह कहां यह हनुमान जी, कोड़ी, फैंकर कोड़ी, उदर कता शुरू हुई, इदर वो कोड़ी रोए, और तुल जिदा जी रोए, ये कता सुनते हैं, हम तो रोंगते खड़े हो रहे हैं, आक से शुरू जब बह जाता है, तो भक्ती की पहली स्टेज है, भक्ती की पहली स्टेज है, आज क्या यूथ क्या, देखो, यहां भी मैं एक बात कहना चाहूँगा, आज कल के भक्ती किर्टनों में क्या हो रहा है, जाओ, नाच आए, नाच लिए, हो गया जागरन, हो गया भजन, हो गया किर्टन, मन नाचे, आज कलके मैं कहता हूँ, Western Music पर आपका तन नाचेगा, लेकिन भारतिय शास्तिय संगीत पर भजन सुनोगे, तो आपका उदर तन नाचेगा, इदर मन नाचेगा, भक्ती की पहली स्टेज है रॉंग्टे खड़े होना, दूसरी स्टेज है बक्ती की, बक्ती की पहली स्टेज है आंक से आंसु मैंना, दूसरी स्टेज है रॉंग्टे खड़े होना, और तीसरी स्टेज है नाचना, और आज का यूद क्या समझता है, नाच लो, बस नाच लिए, हो गया, देखो य पाव पड़ा है कई टूटा पड़ा है उसमें क्या होता है तो मैं यह कहता हूं कि भारती शास्ती संगीत से जो हम सुनेंगे तो हमारा रॉंग्टा खड़ा होगा आँख से आशू बहेगा तो भक्ति की पहली स्टेज कब है जब आप का नाचनी का मन करें उसके बाद रॉं तो विखिंते संथे तो सम्झो खढ़ा गया से इधर तुल्सिदा जी रो रौ रहे हिए इधर और मन मन को रहे है गथा पूर्याइभ यह कथा पूरी होगे कि सब चले गएगे दो बंदें नि जाते एक तुल्सिदा जी दूसरे मैं भातम न ही पेले आप על झौल तो यहां भी एनुमान जी बैठे है उस दिन से हनुमान जी ने दिखना बंद कर दिया बैठे यहां दिया इसलिए जहां राम जपोगे मैंने तो अभी प्रभुकरपा से एक नया घर लिया है जहां पर मैं रहता हूँ तो आप जब एंट्री करेंगे अपने घर पर अब दरजवाजे की चोखट पर राम लिखा है और जब आप घर के बाहर के गेट पर खड़े होंगे तो वहां राम लिखा है उसके नीचे हनुमान जी है और उस पर लिखा है राम दुआरे तुम रखवारे होतना अग्या विनपईसारे फिर आप घर में प्रिवेश करते जाएंगे तो राम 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 यह श्री हनुमान जी हर समय शातमे लेकिन राम जब दे रहो तो पंचमुकी endure हो भगवान महादेव कता कहते हनुमान जी भी सबसे पहले जाकर रेकर वीवीशन ने का कौन है आप कि तुम राम दीननरागी किया आप राम हो अनुबागी ने तब हनुबंध कही सब राम कथा निज नाम पहले सारी राम कथा कही फिर अपना नाम सुना आप हम से कोई पुछए आप कौन है तो हम क्या कहीं है रणवीर हम से रो रसराज जी माराज तो बुलने मंगल भवन या मंगल आरी रहवा उसो दशिरत यह जिर विहारी ठुमा का चलाता राम चंद्रा बाजत पेंजनिया ठुमा के विभीशन करा यार मैं आपके बारें पूछ रहो आप राम कता सुना रहो अंवन जी कहता है मेरा यही तो परचे है राम कता है परचे है आप मुझे से पुछे कि आप कौन है तो मुझे नहीं पता बजरंग माणी मेरा परचे है सुन्दर कांड ही मेरा परचे है फिर उसके बाद हनुमा काछे सबसे पहले श्री हनुमान जी विदेश में भी जाकर दूसरे के गड़ में जाकर भी कैसे रामकथा गा दो ये श्री कृष्ण से सीखो ना कहां अक्षाणी सेना खड़ी है कहां तो तीर कवांत तने है और कहां गीता रिकलाई ये कौन कर सकता है इसलिए भगवान समर्था है समर्थ को नहीं दोश गोसाई करतुम करतुम अन्नथा करतुम है तो एक मुख से हनुमान जी खथा करते हैं एक से मौन रहते हैं एक से भजन करते हैं एक से सामाने वैवार करते हैं जो किसी से बोलना चालना है और एक से सदा कीरतन करते हैं ये पाँच आनन शिव के हैं यही पंचमुखी श्री हनुमान जी है एक वाराह का, सूर सब जानवरों के है एक नरसिंग का एक गरुड का, एक बंदर का सब के सब जानवर और हनुमान जी ने दुनिया में दिखाया कि वेश कैसा भी हो कियो कुवेश सादुसन मानु जिमी जग जाम बनता हनुमानु वेश कैसा भी हो व्यक्ति वेश से महान नहीं होता अपने चरित्र से महान होता है अपने कार्यों से महान होता है अब कोई व्यक्ति काला है माना उसका रंग साफ नहीं है कोई रूप है तो क्या उसमें क्वालिटी नहीं हो सकते हैं हनुमान जी तो बंदर को देखते आदमी भागता है बताओ कितने लोग हैं जो बंदर को देखते भागते नहीं अपी चंचल सब भी ही दी सब ही विदी ही ना लेकिन आज दुनिया में अगर हनुमान जी के सौमता देखी जाए कितना लोग तो पांच मुख शंकर के पंच मुखी उपासना आप कह रहे तंत्र की हम तो साथ विच्ता से जोड़ते हैं कि वो तो पांच मुख से विजन कर रहे हैं शंकर जी के हाँ मुख का बड़ा चक्कर है स्वयम है पंचानन एक बेटा गणेश उसका भी मुख लग है हाती का गजानन वो पंचानन ये गजानन एक बेटा कारती के वो शड़ानन यानि के छे आनन छे मुख कारती के एक मुख गणेश जी हाती का पांच मुख शंकर जी के एक नंदी है जासे बैल तबेला वो भी मुका लगी है एक चेला बनाया वो भी दशानन वो भी दशानन यहीं कि गुरु वो समर्थवान है सवएम तो पांच मुख वाला और अपने छेले को दश मुख वाला बना दे यह है तंतर से क्यों हनुमान जी क्यों पासना करना चाते हैं, क्या करना चाते हैं आप, आप तंत्र से, या जैसे आप निकाल तंत्र एक टेक्निक है, छीक है, लेकिन तंत्र टेक्निक तब अच्छी है जब वो साथ विक्ता में लगे, कभी भी भगवान का भजन करने से कभी भी कहीं भी negativity नहीं जाती, कोई ये सोचे ये मंत्र ऐसे पढ़ दो कि तो हनुमान जी दुखी हो जाएगे, जैसे आप वही कुश्यन आ गया, बजरंग बार, क्यों नहीं करना चाहिए, या रोज करना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं नहीं, इसमें शपत दी गई है हनुमान जी को, इसमे जल्दी हरो, राजस्तान की बाशा है, बेगी हरो, जल्दी हरो, ऐसे कोन कहता है, जल्दी हरो, किसी अपने नोकर कोई तो कहा जाएगा, जल्दी हरो, जल्दी काम कर, बेगी हरो, हनुमान महाप्रभु जो कजो संकट हो है, मारो, को नहीं जानत है, जग मैं कभी संकट मोच काम, क्रोध, मो, लोब, एहंकार, मद, मतसर, इनको मारने की बात हो रही है। और एक बात बताईए आप, कोई विद्वान व्यक्ति होगा, उसको कोई कहे कि तु कुए में खुद जा, खुद जाएगा। मुर्ख व्यक्ति को कहेंगे भाई, अगर कोई कुद जाए तो उसको लोग क्या कहे रहे हैं, मुर्ख था भाई, और जो नहीं कुद आ भाई समझदार है, हनुमान जी से परम विद्वान कौन है, विद्यावान गुनियति चातुर, मैं कहता हूँ, रावन था विद्वान, लेकिन हनुमान जी थे विद्यावान, विद्वान होने का रथ इतना बड़ा नहीं, जितना विद्यावान होने का रथ है, इसलिए मैं आजकल के यूद को कहता हूँ कि जब उनके लिए किसी का बैड़े होता है, तो सुन्दरकन करता हूँ, तो यही चौपाई रखके चतुर नर, जो राम जी को बजता, वो दुनिया में सबसे चतुर है, तो हनुमान जी तो राम जी को सनेंतर बजते हैं, आपका वालग भी ऐसा चतुर बन जाए, तो मैं क्या कह रहा था, अब वो माना कोई कुए में कूद गया, तो क्या है, मुर्क नहीं कूदा तो समझध कोटी समप्रभा, निर्विग नम कुरमेदेव, सर्वकारेशु, यहाँ पर कुछ संतों ने सर्व को अटाकर शुब कर दिया, शुबकारेशु सर्वदा, हम गणेजी से कहेंगे सर्वकारे कर दो मेरे, सर्वकारे कर मतलब कि दूसरे का podcast खतम कर दो, मेरा podcast number one कर दो, दूस वो कौनसा कारे करते हैं, जो अच्छा है, शुबकारेशु, ऐसे ही बजरंग भाण में हम कितना उकसाते रहें उन्हें, बताओ जामबंती जी ने कितना उकसाया, लेकिन वो नहीं माने, जब उनके मतलब की बात आई, भाई, रामकाज लगी तवा उतारा, तो अपने शंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंशंश एक बात तो मैंने आपको ऐसे कह दी हमारी पेशकश क्या है हमारी बात को जो हम एक पानी पी लीजिए पानी पी लेना बात एक ही है पानी पी लीजिए सर अरे भाई साथ पानी ले लीजिए और वोई अरे भाई साथ पानी ले लो बोलने का बस उसका टॉन का फर्क है बात वोई है ऐसे ये सब हनुमान जी की उपासना ही है आप चम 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 इससे क्या हुआ आप इस वर्ण वाले हैं सोने के वर्ण वाले है हनुमान जी सोने के वर्ण वाले है पर क्या हम बार-बार बजरंग बार को सुन सकते हैं पूरा दिन सुनिए आपने एक बात बोली कि मैंने बजरंग बार सुना मुझे इंजरी हो गई गंदी वाली एक पोड़कास्ट में आपका मैंने सुना वो सुनते ही मेरे मन में आया कि आप कितनी नेगिटिविटी में चले गए कि आपने बजरंग बार सुना और एक हफ्ते बात आपको इंजरी हो गई बड़ी गंदी वाली कोई आपकी पुरानी जाग गई आपने ये क्यों नहीं सोचा कि मेरा पता नहीं कौन सा बहुत बड़ा दुख टल गया ये इंजरी बड़ी छोटी पे टल गई क्या पेन्मान चाली सा रोजनी पुड़ना जाएए सबकुछ बंद करवा दो उन्हें किसने इजाजत दी गुलों से बात करने की घुल अर्ताथ फूल सलीका तक नहीं जिसको चमन में पाउं रखने का जिसको बाग में पाउं नहीं रखना आता हो फूल कैसे तोड़ सकता है ज जिसने कभी तुलसिदाज शी को पढ़ा नहीं, जिसने कभी अनुमान चालीसा के बारे में जाना नहीं, वो ऐसे ही कुछ भी कहता रहा है, हनुमान चालीसा नहीं पढ़ना चाहिए, बजरंग मान मत पढ़ना, ये क्या नाटक बाजी करते जा रहे हैं, हिंदू धरम के लिए क्यों धराते जारें लो आज देखो दुनिया में क्या हो रहा है बाइस जनवरी रामनाम की बाड़ और ये किसी का बुरा थोरे ना कर रहा है किसी के विरोध में नहीं है सनातान वो तो अपना हख मांग रहा है अपना हख मांगना एक सज्जन पुरुष डरता है कहते हैं भाई किसी को पैसे दे दो और पैसे दे के अपने ही पैसे मांगने में एक सज्जन पुरुष डरता है यार इससे कहीं बुरा न मांजाए यार याद लिए मांगने में कतर आता है वो और लेके देने वाले हो कोई भरक ही नहीं पड़ता है उस उस्तायर चुप बैठे रहो सवनातर ने अपना हक मांग ली या था बुरा हो गया पांसो साल से राम टेंट में थे आज अपने घर में चले गए मैं आज सिर्फ खुद के सवाल पूछ रहा हूं आपसे जो असल में सवाल पूछने थे वही पूछे है एक सवाल बचा है फिर से सुन्दर कान के बारे में छे मिनिट पर एक दोहा स्टार्ट होता है जहां आपकी पूरी टेमपो बदल जाती है अब जानते हो मैं क्या कह रहा हूं सुनाई सुनाई मेरा फोन दो मैं बस उस दोहे का दोहा पता नहीं उस पारग्राफ का मतलब समझना चाह रहा हूं और आपसे यह पूछा चाहता हूं कि हुआ क्या क्योंकि जबी भी मैं हुसनता हूं अगर मैं अकेले में हूं तो यह तो बहुत ताकत महसूस होती है यह तो आसू निकलते है तो उससे समझने की कोशिश कर रहा हूं मैं रोया हूं इतनी वार इस पारग्राफ के क्या अब क्या कह है रोया हूं सच में ये ये कमाल है यमन राक का जो मैं ऊपर हमारा जो सुन्दर कान चलता है वो सा से लेकर सा तक जाता है ये ले हमने उठाई ये श्री राम चंदर कृपालू भजमन से जो मूल में ये ले है पुरानी राम चाहित मानस ऐसे ही गाई जाते थे या ऐसे जाते श्री राम चंदर कृपालू भजमन तो ये वो है पूरा इसमें जब उपर जाकर चड़ते चड़ते गमा पदनी और जो वो लास्ट हो गई तो सा पर गया है वो तो वो यमन राग बिलकुल जैसे आप भारती शास्ते संगी सुनने वाले को सुनने के लिए बैठते हो तो वो सा के लिए तरसा देते सामने वाले को वाह वाह जिसको कहता है चरम सीवा अब मैं एक और वे में बोल सकता हूं लेकिन नहीं यानि कि उस राग का पून फल श् किसी भी कारे को करने की जो इती हो जाती है कि उसके बाद वो कुछ और नहीं है बस अब उता रहे हैं तो ये राग चड़ता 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 यमन फिर जो सा पर जाकर के उता रहा उसको तो यहां पर स्वर्पूर्ण हो गए अलगि ऐसा नहीं कि यमन इतना ही है लेकिन जिस वे से मैं इसकी ले बद्दता से इसको गाके चल रहा हूँ तो कहीं भी और सा तक नहीं गया हूँ नार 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 ना एक बार मेरे साथ वाइलन वाले आये बोपाल से तो वो बोले कि महराज जी मैंने आज ये देखा कि पूरे पाट में तीन घंटे आपने गाया और एक भी सुर बेसुरा नहीं हुआ चाहे हमने चंदरकोस राग गाया चाहे हमने पुरिया धनेश्वरी गाया अलगब दस बादरा राग में मैं सुन्दरकांट को गाता हूँ तो जब राग का अटमस्फ़र आप जैसे आपके सामने में यहां राग गा रहा हूँ अब इतान पुरा लगा हो या मेरे पास हर्मोनियम हो तब ही चेंज कर पाऊंगा मैं अब इससे पहले मैं पोड़कास जब आपसे पहले बात कर रहा था भी तो मैं भहरवी में गा रहा था तो मैंने कई बार कोशिश की कि और चौपाईयों को मैं दूसरे राग में ले लूँ लेकिन मेरे जहन में वो एटमसफ़र भहरवी का बन गया ओ बहरवी चलती रही निकलता नहीं राग तो देव है ना सामवेद है इसलिए आप पर और इतना दुनिया में गाया गया सुन्दरकान, बजरंगबान लेकिन यहां मूल में वैस्टन भी पड़ा है और राग भी पड़ा है भारती शास्त्री संगीत भी है जब अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेट सेंटर पर हमला हुआ पाँच हजार लोग मारे गए तब हमारे इंडिया से भारती शास्त्री संगीत में बजन गाने वालों को बुला है जगा जगा लाइव टेली कास्ट हुए तब उनका माइंड सेट हुआ भारती शास्त्री संगीत को सुनकर आप देखो क्लासिकल प्रुगांस में जितने बैठे होते हैं वो ऐसे माउन बैठे होते हैं ओडिटर्यू में फ्लूट बज रही है बजते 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 कब सा पर पहुच गई और व्यक्ति बैठे बैठे शुन से पूर्ण हो गया बस इसी का अरत है संगीत और तुलसिदास जी तो परम रागों के ग्याता है राम चाहित माना सब ही मैं गा रहा हूं ये 22 जन्वरी से पहले पून हो जाएगी कलंका कांतिम दुवा का कर रहा हूं तो मैं देख रहा था एक भी चौपाई देखो एक ही चौपाई को मैं कितने राग में गा सकता हूं बशर्ते हमें नौली होने चाहिए कोई भी चौपाई रहा हूं उठालते हैं मंगल भवन या मंगल हारी द्रवाव सो दशरत अजिर विहारी यमन हो गया हूं अब पुरिया धरेश्टे मंगल भवन या मंगल हारी द्रवाव सो दशरत अलाके मुझे इतनी समझ नहीं है राग होगी लेकिन मैं ये कोशिश करता हूं कि मैं अपने भजन को कभी फिल्म ही गाने पर न गाऊं अब मैंने प्यार तुम ही से किया या मैं तुझे देखा तो ये जाना सनम इस पर मैं क कितना भी कोई गाना गालूंगा लेकिन एक बार को माइंड तो वहाँ जाएगा ही इसलिए राग अपनी कंपोजी होता है उसमें जोगा होगी मैं आपसे बात कर रहा हूं इसका भी एक राग है इसकी भी एक टोन है ये सब तो बड़े-बड़े लोग बता सकते हैं तो बह कुछ लोग कहता है अनुमान जी मच्छर बन गए मच्छर नहीं मन गए तो शाँ जी घारे मसक समान यानि के बहुत चोटे बहुत चोटे बहुत चोटे और वो रडार सिएटम तो देखो लंका का पहरा तो देखो सिक्यारिटी तो देखो लंका की जैसे पी-म की सेक्योरिटी होती है कोई परिंदा पर मार जा है रावन की सेक्योरिटी देखो मच्छर के समान रूप बना करके हनुमान जी चले तो लंका ही चले हूँ सुमेर नरहरी नरहरी कौन? लंका के दुआर पर नरसिंग भगवान की फोटो थी रावन नरसिंग भगवान की फोटो लगा रखी थी तो अनुमान जी ने सबसे पहले तो उसको परणाम किया सुमिर नरहरी नरहरी तुलसिदाज जी के गुर्देव का नाम है तुलसिदाज जी इसी बहांने अपने गुरू को परणाम कर लिया नाम लंकीनी एक निसिचरी लंकीनी लंका का पहरा दे रही है और संद कहते हैं लंकीनी कोई इस्तरी नहीं थी कोई औरत नहीं थी कोई वैसे सिक्यूरिटी गार्ड नहीं थी लेडी लंका ही रात को लंकीनी बनकर लंका का पहरा दे थी नाम लंकिनी एक निसे चरी उसने का सोके चला सी मोहिनिंदरी ईय जाने आई नई मर मुसट मौरा जानता नहीं है ऐसे करके उढ़ा लिया हनवान जी को मोर अहार जहां लगी चोरा मैं चोरों को खाती हूँ चोरों को पकड़ती हूँ मैं और तू ऐसे ही चोरी करने के लिए लंका में जा रहा हनुमान जी हसे तू चोरों को खाती है मैं तो चोर का पता लगाने आया हूँ मैं किसका पता लगाने आया हूँ चोर का दुनिया का सबसे बड़ा चोर कोन है रावन जो मेरी माँ को चोरी करके लाया समझ गया तू चोरो को खाती नहीं है चोरो की रखवाली करती है इसलिए तुझे जीने का अधिकार नहीं है एक मुटिका उठाई है ताम और जैसे इसको मुटिका पड़ी इसकी नाक से निकला रक्त और ये फिर ऐसे जैसे पुनी संभार जैसे लंका पूरी एक ही गूसे में डै गई एक ही जोरी पानी कर भी नहीं ससंका फिर कहा जब रावन ही ब्रह्म बरदीना जब रावन को ब्रह्मा जी ने बरदान दिये थे तब कहा था जब रावन ही ब्रह्म बरदीना चलत बिरंच कहा मुई चीना क्या मैंने का इसके चक्कर में बांदिया आपने मुझे इसकी रक्षा कर तेरी सिर पर एक मुठिका मार करके तेरी नाफ तोड़ देगा। उस दिन समझ लेना लंका का विनाश और तेरा उधार। तो हनुमान जी हैं सद गुरू। अब इसका हम उधारन क्या देते हैं। लंकिनी हैं रक्त से वरी। हनुमान जी गुरू का कहा प्राहर करता है। ये शब्द का बान जब किसी गुरू के मुख से निकलता है तो उसके कान से जाता है। उसकी बुद्धी बदलता है। तो हनुमान जी ने जब उसको मुका दिया तो उसकी बुद्धी पर दिया। यहां सिर पर प्रहार किया तो समझो बुद्धी पर और जैसे ही लंकनी के मुख से निकला रक्त लंकनी बन गई विरक्त वो लंकनी हनुमान जी को सतसंग करने लगी अनुमान जी एक राई का दाना रख दो गाये की सींग पर और एक तराजू के पलडे पर दुनिया का पूरा सत संग रख दो राई का दाना जितनी देर टिकता है इतनी देर भी व्यक्ती सत संग कर ले तो उसका जीवन बदल जाता है फिर उस लंकी नहीं नहीं का जो जाने नहीं दे रही थी प्रविस नगर कीजाए सब का जाट गई जाओ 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 यह है अनुमाहन जी की क्वालिटी पहले जो कहा था नहीं गुसने नहीं दोंगी वो कहते प्रविस नगर कीजाए सब का जाओ लेकिन एक काम जी महाराज, बस यही था आज का पॉडकास्ट, कैसा रहा एक्सबीरिंस? यहां आकर मुझे ऐसा लगा, जैसे मैं एक व्यास पीट पर बैठा हूँ, मैं लंका भी हूमाया हूँ, और मेरा आज सुन्दरकान की कथा भी हो गई, सुबह पाट किया मैंने, और अब मेरा सुन्दरकान की कथा हो गई, आपको पता नहीं, आप मेरे लिए क्या क्या कर रहा हूँ, और बहुत सारे लोग है, जितने भी लोगों ने इस पॉडकास्ट को सुना है, यहां तक, I'm sure, वो भी यही कहते होंगे, कि आपके संगीत में कुछ तो है, मैं बस यह कहना चाहूँगा, और definitely मैं यह जानता हूँ कि आप एक माधियम हो, शायद यही है आपका purpose, आपका करतव यह दुन्या में, कि आपको दुन्या को दिखाना है कि बस माधियम बनने की ज़रूरत होती है, am I correct? बिलकुल, बिलकुल, ठीक है, कुछ कहना चाहोगे सर, फैन्स को, जितने भी लोगों ने अब तक आपकी बात है सुनी, कुछ एंड में, जो भी, मैं यही कहूँगा, आपका मन करें, हनुमान चारीसा करिये, किसी की negativity, कोई बात को अपने मन में मतल जाओ, रोज हनुमान चारीसा सब करें, भारत के युवान, भगवान महादेव को एक लोटा जल जरूर चड़ाएं, हमारे भारत के युवान, और मेरे भारत की बेटियां, मेरी बहने, रोज मा भगवती की उपासना करें, और जय जय गिर्वर राज किशोरी, जय महेश चकोरी, जय गज बदन शडाननमाता, जगज जननी दामीनी दोतिगाता, ये गौरी स्तुती है बालकार्ण में, महरी भारत की बेटियां, मा की उपासना करने से भी चार फल मिलते हैं, सेवत तो ही सुलब फल चारी वरदा, यनि पुरारी पियारी, शंकर की पियारी चार फ तो हनुमान जी माँ भगवती ही है, हनुमान जी की उपासना कर रही है, जो बेटियां, वो माँ भगवती की उपासना कर रही है, जो बच्चे माँ भगवती की उपासना कर रहा है, वो हनुमान जी की उपासना कर रहा है, सनातन धर्म एक है, कुछ लोगे कहते हैं, एक इस एकिश्ट होना चाहिए, लेकिन हमारे सनातन का, सब भावों में जीने का आनंद, मैं कृष्ट बोलने में, जो मगे आनंद आता है, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, एक बार मैं राधा बोलू तो राधा नाम अदुद है, कंपैर नहीं हो सकता, ये नहीं कि मैं यहां राम लि कितनी आस्ता है हमारे सनातन धर्म के प्रती हम सब की इसलिए तो दुनिया भारत धर्शनने आठी सनातन का धर्शन करना हो भगवान का धर्शनन करना हो तो भारत लैसBack इसलिए सनातन धर्म जिन्दा रहेगा जब जब होए धर्म के हानी बाड़ाई असुर महा अभिमानी तब तब धरी प्रभु विविल सरीरा हरें कृपान दिसजन पीरा भगवान अवतार लेते ही हैं यदा यदा ही धर्मस ग्लानिर भवती भारता अभ्यत्थानम धर्मस से तदात्मानम श्री कृष्ण समझाते र उसको 700 श्लोक लगए गीता समझाने में लेकिन बाद में भवानने का सुन सर्व धर्मान परितज्यम मामेकम शरनम बरजा बस तो मेरी शरन हो जा यह कहता रहे श्री कृष्ण श्रनम मा फिर मैं करूंगा तू देखता रहे आपको पता है श्री कृष्ण का काम भी अनुमा इसले मैं कहता हूं अर्जुन के मोहका तो बहाना था अर्जुन के मोहका तो बहाना था भगवान श्री कृष्ण को गीता तो अनुमान जी को सुनाना था गीता तो अनुमान जी को सुननी थी नुकर राम चरी तो सुन वेको रसिया अर्जुन को गीता समझ में आती है आज कितने कितने लोग पिएच़टी कर रहे हैं गीता पर समझी नहीं आ रहा ध्यारतो विश्यान पुंसास अंगस टेशू पजाएते गीता किष्लोकों को समझ लोग ही कहते हैं हमें भगवद गीता समझ ही नहीं आती कहां से आएगी वाणी किसकी है तो सुन कैसे गया अरे अर्जुन ने थोड़ीना सुनी है वहां तो सब देख रहे थे हो क्या रहा है सुन तो बाबा रहा था तब इद्धवा जो और इसलिए भवान ने का जब पूरा युद्ध हो गया अर्जुन नीचे उतर प्रभू उतर रहा हूं अरे जल्दी उतर क्यों गड़बड हो जाएगी क्यों जो ऐसी अर्जुन नीच एक उदा रत में आग लगई तो अनुमान जी टाटा करते हो जा रहे थे प्रभू बड़ा धन्यवाद गीता सुनाई आपने आपका युद्ध हो गया अब मैं चलू देखा ये क्या हूँ रत में आग लगई बगवान ने का हाँ देख रत में आग लगई अच्छा कैसी बोले वो चला गया आग तो कब की लगी हुई है रत में आग तो कब की लगी एस बस उसमें जो बैठा है ना वो दिखाई नहीं देने दे रहा तुझे जला नहीं रहा अब वो चला गया देख आल इसलिए आप देखो फॉर्णर्स लोग हैं कुछ वो हमारे कथाओं को सु सुनते रहते हैं सुनते रहते हैं सुनते रहते हैं रागों को सुनते रहेंगे बजनों को सुनते रहेंगे उनको समझ कुछ नहीं आ रहा लेकिन सुनने पर सुनने पर पूरी सैटस्वेक्शन हो गई ऐसे गीता अरजुन संबाध हैं लेकिन सब लोग स्थप्त हो करके दे श्री राम दूतम शरनम प्रपद्धे कथा विसर्जन होता है सुनवीर हनुमान राम लक्ष्मन जान की सदाकरो कल्यान सियावर राम चंद्र की पवंसुद हनुमान की जै उमापति महादेव की जै राधावर कृष्ण चंद्र की जै आदिशक्ति जगदंबा दुर्गे मैय की जै नमप पार्वती पते हर हर महादेव बस इसी के साथ पॉड़कास का इंडा जैसी आ रहा हूं तो दोस्तों ये था आज का पॉड़कास्ट कैसा लगा बताईए मैं ये चाहता हूं कि आप में से काफी सारे लोग पॉड़कास के क्लिप्स को उठाकर खुद के इंटरनेट को भर दो जो भी घ्यान हमें मिल रहा है यहां पॉड़कास के तुरू उसे इंटरनेट के साथ शेयर कर दो बस यही रिक्वेस्ट है ये बताओ कि रसराज जी महाराज के साथ हमें और किन टॉपिक्स को कवर करना चाहिए ये बताईए I'm looking forward to the comment section and thank you for listening to the Renvir शो कर दो